हाँ जी सशिकाल सारे नू स्वागत कर देयां तो डा स्मार्टक एजुकेशन दे यूट्यूब चैनल ते I hope तुसी सारे बहुत वधिया होँगे और हुन तक आपा टेली प्राइम दी सीरीज दे विच खवर किता के टेली प्राइम नू अपा इंस्टॉल एंड डाउनलोड किता कर सकते हैं सिस्टम दे विच एजुकेशनल मोड की है और लाइसेंस किता एक्टिवेट किता जा सकता है टेली प्राइम दे विच फिर आपा देखा के कमपनी किता क्रियेट हुन दी है टेली प्राइम देविच एंड लेजर्स कितां क्रेट किते जांदेने ये हुन तक दी आपा वीडियोस देविच कवर कर चुपके हैं अगर तुसी ए वीडियोस नहीं देखे हैं ता मैं एनादर लिंक तानों डिस्क्रिप्शन बॉक्स देवांगे तुसी ओथे जाके ए सारियां वीडियोस नो वन बाइवन देख सकते हो ता आज दी वीडियो देविच आपा देखांगे कि टेली प्राइम दे विच वाउचर्स की हों देने और किन्ने टाइप्स दे आपन वाउचर मिल देने और केडे वाउचर दा की की यूज है ओपा आज दी वीडियो दे विच कवर करना है ता तुसी बने रहना है बिल्कुल एंड तक सडे नाल इस वीडियो दे विच ता मैं हाँ आप वनीत को और ता चलो स्टार्ट कर देया आज दी वीडियो ता मैं टेली प्राइम दे विच अपनी कंपनी जड़ी है ओपन कर लई है ता तुसी देख सकते हो गेटवे आफ टेली दे विच ट्रांसेक्शन दे विच ता अनू वाउचर दी ओप्शन शो हो रही होएगी जिवें ही तुसी वाउचर से क्लिक करोंगे तो अडिकोल वाउचर ओपन हो जाणगे अगर आपा इस दी शाटकट दी गाल करिये तो तुसी देख सकते हो एथ ही आपानू वी हाईलाइट शो हो रहा है अगर तुसी कीबोड तो Simple V प्रेस करोंगे तो तुड़े वाउचर जिड़े हैं ओपन हो जाणगे ता अपा वाउचर से क्लिक कर लेने हा तो जिवें ही तुसी क्लिक करोंगे तो अडिकोल वाउचर विंडो ओपन हो जाएगी ता तुसी right hand side ते कुछ options देख रहे होंगे ता one by one आप आइना नो cover करांगे आज दी वीडियो दे विच ता सब तो पहला जिड़ी option आ रही है ओ है date means अगर तुसी अपने किसे भी voucher दी date change करना चांदे हो तो तुसी simple date ते click करना है या तुसी अपने keyboard तो F2 प्रेस भी कर सकते हो अगर तुसी F2 प्रेस कर दे हो ता तो decol date change दा गिड़ा box है open हो जाएगा तुसी एथे जिड़ी भी date रखना चांदे हो voucher दी ओहो रख सकते हो फिर आपा escape करके back आवांगे then आंदा है company and company दी shortcut command है F3 जिवे ही मैं F3 प्रेस करांगी तो तुसी देख सकते हो आपने call create company, select company and shut company दी options आ रियाने and ए options आपा किसली use कर दे हैं आपा पिछली वीडियोस दे विच कवर कर चुके हैं जिना दा link में ता नो description box दे विच दे दमागी तुसी उत्थे जाके check कर सकते हो इस तो बाद अपने आजांदेने vouchers and आप आप इना नों one by one कवर कर दे हैं अभी केडा voucher किस purpose दे ले है तो सब तो first जिड़ा अपना voucher है ओ है contra voucher and इस दी जिड़ी shortcut command है ओ है F4 अगर तुसी keyboard तो simple F4 प्रेस करोंगे तो बाद जिड़ा contra voucher है ओ हो open हो जाएगा तो जिवें तुसी देख सकते हो इस ताइम आपने को केडा voucher ओपन है payment voucher ओपन है अगर तुसी contra voucher open करना है तो तुसी simple F4 प्रेस करना है तो तुसी देख सकते हो अपना केडा voucher open है contra voucher open हो गया है तो अगर अपना गल करिए कि जड़ा contra voucher है ओ अपना केडिया transactions देली use कर देया तो contra vouchers दे विच अपना transaction record कर देया जिमें कि bank account to cash account and cash account to bank account transactions हो गया या bank to bank account transactions हो गया या cash account to cash account transactions हो गया तो एक comedian transaction हो दिया जिमें कि अपना bank दे विच money deposit कर वाली बैंक देविचों मनी विड्राउ कार ली या एक बैंक चों दूसरे बैंक देविच ट्रांसफर कीते या एक कैश अकाउंट चों दूसरे कैश अकाउंट देविच मनी ट्रांसफर होई है उसदी अंजिनिया ट्रांसेक्शन्स ने ओपां कॉंट्रा वाउचर देविच हो जानदा है तब तुसी देख सकते हो नेम तो ही आप पानू पता चल रहे है कि पेमेंट वाउचर जड़ा है ओ पेमेंट्स भी या ट्रांजक्शन रिकॉर्ड करने लिए यूज किता जानदा है तुसी पेमेंट करनी होएगी तुसी पेमेंट रिकॉर्ड करनी है ओ तुसी पेमेंट वाउचर देविच रिकॉर्ड करोंगे पेमेंट वाउचर दे विच आपा cash थ्रू कितियां गियां, payment, bank थ्रू कितियां गियां, payments या online कितियां गियां, payments आपा इथे record कर देयां थर्ड वन इज रिसीप्ट वाउचर, ता रिसीप्ट वाउचर दी जड़ी shortcut command है, ओ है F6, आपा F6 प्रेस करांगे, ता तोड़े सामने तोड़ा रिसीप्ट वाउचर है, ओ ओपन हो जाएगा जड़े रिसीप्ट वाउचर है, जड़ो आपा money receive कर देयां, for example, आपा किसे नों sale किता, आपा किसे नों goods sale कितियां, ता ओपानों payment करेगा, ता जड़ी ओपेमेंट आपा receive करनी है, उस दी entry आपा receipt वाउचर देविच record करांगे रिसीप्ट वाउचर देविच आपा cash थ्रू किती गयां रिसीप्ट, bank थ्रू किती गयां रिसीप्ट या online जड़ी पेमेंट रिसीप होई है, उस दियां transactions record करांगे, रिसीप्ट वाउचर देविच देन आउदा है अपना journal voucher and इस दी shortcut command है F7, जिमें ही तुसी F7 क्लिक कर रिसीप्ट वाउचर देविच आपा adjustment entries कर दे हां, या credit sale purchase दी entry भी आपा journal voucher देविच कर सकते हैं, इस दो बाद आंदा है अपना sales voucher and इस दी shortcut command है F8, तत उसी keyword तो F8 प्रेस कर लेना है, ता sales voucher भी name तो ही suggest हो रहा है कि sales voucher आपा sales दियां, entries दो record करन दे ले यूज़ कर दे हां, चाहिए तुसी कोई credit sale किती है या cash through, bank through sale होई होई है, ता ओ records जो ओ transaction आपा record करने या ने, ओ आपा sales voucher दे विच record करांगे, देन उस दो बाद आंदा है अपना purchase voucher, ता इस दी shortcut command है F9, आपा F9 प्रेस कर लांगे and अपने को purchase voucher है जो open हो जाएगा, purchase voucher आपा use कर दे हा purchase the entries record करन दे ले, जिवें तुसी credit purchase कर ली, या किसे तो cash through या bank through purchase होई है, ओ entries आपा किते record करांगे, purchase voucher दे विच, लास्ट दे विच अपना ओंदा है other vouchers, means एन ना तो इलावा, अगर कोई होर vouchers ने, ता अपने किते show होणगे, other vouchers दे विच and इस दी shortcut command है F10, ता आपा प्र प्रेस कर लेने हा, जिवें ही तुसी प्रेस करोंगे, ता आपने को दो होर vouchers मिलंगे, जिडे की credit note and debit note है, credit note and debit note किस purpose दे ले, यूज होंदे ने, ये आपा on वाली वीडियो दे विच दे विच देखांगे, ता इस तरह आपा आज दी वीडियो दे विच देखा कि अपने टैली दे विच केडे vouchers होंदे ने and another key key use है, टैली दे विच transactions record करना इनक जादा easy है, क्योंकि हर टाइप दी transaction दे ले आपा नो अलग लग voucher प्रवाइड किते गे ने, ता आपा देखा कि contra voucher की है, केडियों transaction इस दे विच होंदे ने, जिवें कि cash withdraw करा लेया, deposit करा लेया, transfer हो गया, एक bank account हो, दूसरे bank account दे विच payment voucher आप payment दिया, entries दे ले use कर दे हा, receipt voucher आप receipt दिया, entry चाहिए cash through कार रहे हो, या bank through कार रहे हो, journal आप adjustment entries and credit entries दे ले use कर दे हा, sale purchase voucher आप sales and purchase the entries दे चाहिए cash through होई है, या credit sale purchase है, ता I hope ता नो समझ आया होएगा, के केड़ा voucher आपा केड़ी टाइपस दी transactions दे ले use कर दे हा, ता आज दी वीडियो दे विच आपा एनना कही cover करांगे, next वीडियो दे विच आपा cover करांगे के जिड़े एहे vouchers ने, एनना दे विच entries किद्धा record कितिया जांदिया ने, ता अगर तो अनू साधिया वीडियो अच्छिया लग द रहिए, thank you so much